अगर आप लोग मध्य प्रदेश जाते हैं और भोपाल जाते हैं, मध्य प्रदेश की राजधानी है जो भोपाल, उसकी बात कर रहा हूँ, तो सबसे पहले आप लोग वहाँ बड़ा तालाब देखते हैं। उसके बाद आप लोग बगल में ही देखते हैं वन विहार। तो आज हम लोग वन विहार के बारे में एक सामान्य जानकारी देखेंगे, कुछ आप देखेंगे पिक्चर देखेंगे। और पहले आप लोग एक बार मध्य प्रदेश को देख लीजिए। ये आप देखेंगे हमारा प्यारा भारत है, इसमें आप लोग देखेंगे ये आपको मध्य प्रदेश दिखाई दे रहा है। इसे आप लोग हृदय प्रदेश भी कहते हैं, नदियों का मायका भी कहते हैं आप लोग। भोपाल इसकी राजधानी, इसकी सीमा आप देखिए उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ से लगती है। एक नवंबर 1956 में इसे राज्य बनाया गया था। और आपको मालूम होना चाहिए पहले छत्तीसगढ़ इसी का हिस्सा हुआ करता था। एक नवंबर सन 2000 में मध्य प्रदेश से अलग करके छत्तीसगढ़ राज्य बना था और मध्य प्रदेश का हिस्सा था जब तक छत्तीसगढ़ क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य आपका मध्य प्रदेश हुआ करता था। अब राजस्थान पहले नंबर पर है और मध्य प्रदेश दूसरे नंबर पर है। इसका क्षेत्रफल अगर आप देखें तो तीन लाख आठ हजार दो सौ पैंतालीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। यहाँ विधानसभा में 230 सीटें हैं, लोकसभा में 29 सीटें हैं, राज्यसभा में 11 सीटें आप लोगों को देखने को मिलेंगी। ये आप जाएंगे तो देखिए वन विहार का गेट है यहाँ, यहाँ आप लोगों को टिकट लेना होगा, इस काउंटर से आप देखते हैं, और फिर आप लोगों को अंदर जाना होता है। यहाँ आप देखते हैं साइकिल की व्यवस्था रहती है, ई रिक्शा की व्यवस्था रहती है, आप बाहर से भी अपनी गाड़ी ले जा सकते हैं जिस दिन भीड़ ना हो। अगर भीड़ रहती है तो आप देखते हैं उनकी गाड़ियां रोक दी जाती हैं। ये वन विहार राष्ट्रीय उद्यान की बात हो रही है और आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी करते होंगे तो देखते होंगे इससे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। क्या क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। बहुत सारे जानवर आप लोगों को देखने को मिलेगी, सर्प वाटिका देखने को मिलेगी, सांप उद्यान, यहाँ आप लोगों को बहुत सारे सांप देखने को मिलेंगे, तितली पार्क भी आप लोगों को देखने को मिलेगी। बिहार वाटिका या भित्तिका लिखा हुआ है और इसमें आप देखते हैं कि बहुत सारे चित्र आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे। तो अगर हम लोग वन विहार, इसका पूरा नाम क्या है, वन विहार राष्ट्रीय उद्यान, इसे आप लोग जू भोपाल भी कहते हैं। ये भोपाल में देखने को मिलेगा। और वनमंडल का नाम क्या है, वन विहार राष्ट्रीय उद्यान भोपाल। इसकी अगर आप लोग अक्षांश और देशांतर देखें ना तो 23 डिग्री 13 मिनट 20.2 सेकंड से लेकर देशांतर 77 डिग्री 22 मिनट 25.6 सेकंड पर आपको देखने को मिलेगी। ये अवस्थिति इसकी बात हो रही है। इसका कुल क्षेत्रफल अगर आप देखें तो चार सौ पैंतालीस 445.21 हेक्टेयर में फैला हुआ है। और जैव विविधता की बात करें तो मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में बड़े तालाब के पास जिस पहाड़ी पर van vihar स्थित है वह लगभग तीन दशक पूर्व वीरान थी और आबादी की मार से यहाँ का जंगल बर्बाद हो चुका था। और 1981 में इस पहाड़ी के वन क्षेत्र का संरक्षण रूप से शुरू हुआ और जल्द ही यह पहाड़ी हरी भरी होने लगी। और 26 जनवरी उन्नीस सौ तिरासी को पहाड़ी उसके आसपास के चार सौ पैंतालीस दशमलव इक्कीस हेक्टेयर क्षेत्र को राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा देकर van vihar का नाम दिया गया था। तो इस तरह से आप देखें van vihar इसका नाम पड़ा। लैंडस्केप का विवरण, तो van vihar में प्रकृति अपने सहज रूप में दिखती है। van vihar का एक हिस्सा पहाड़ी पठार वाला है और जिसके ढलान में शुष्क पर्णपाती वन देखने को मिलेगा। निचला मैदानी हिस्सा भोपाल के बड़े तालाब से लगा हुआ है, जिसका कुछ भाग आप देखिए लगभग 50 हेक्टेयर भी van vihar का हिस्सा भी है, जो कि सारी परिवेश को बहुत ही मनोरम बना देता है। तालाब के जल विस्तार में अठखिलिया करती लहरें, यहाँ वहां उड़ते जल पक्षी अद्भुत सौंदर्य की रचना करती है। और शाम के समय बड़े तालाब के आस आर पार पार के पार अस्त होते सूर्य को देखना अपने आप में एक रोमांचकारी अनुभव है। और यहाँ आप देखते होंगे बड़े तालाब के पास जाइए, भीड़ ही देखने को मिलेगा। ये वन किस तरह के हैं तो शुष्क पर्णपाती वन आप लोगों को देखने को मिलेंगे। अगर इसमें हम लोग वनस्पति और वन प्राणी की बात करें तो van vihar का वन क्षेत्र शुष्क पर्णपाती बिल बिरले जंगल के वर्ग में आता है। और यहाँ आप लोगों को देखने को मिलेगा, यहाँ पेड़ों की जो खास प्रजातियां हैं उनमें बेल हो गया, इमली हो गया और बबूल हो गया, अमलतास, रे ओझा, दूधी, लेंडिया, साजा, आंवला, तेंदू, सीताफल देखने को मिलेगा। यही कई किस्में की घास भी आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ आप लोगों को पशुओं में देखिए तो बाघ हो गया, सिंह हो गया, तेंदुआ, भालू, हाइना, सियार, गौर, बारहसिंगा, सांभर, चीतल, नीलगाय, कृष्णमृग, लंगूर, जंगली सुअर, सेही, खरगोश, मगर, घड़ियाल, कछुआ, विभिन्न प्रकार के सर्प भी आप लोगों को देखने को मिलेंगे। रहवास विवरण की बात करें तो van vihar में काफी संख्या में वन प्राणी भी हैं। शाकाहारी वन प्राणी पूरे van vihar में खुले रूप से विचरण करते हैं। इसमें सा, सांभर, चीतल, नीलगाय, कृष्णमृग, लंगूर, जंगली सुअर, सेही, खरगोश आदि। और मांसाहारी वन्य प्राणी जो है वो बड़े बड़े बाड़ों में रखे गए हैं, ये भी आप लोग याद रखिएगा। विहार वित्ती का प्रकृति व्याख्या केंद्र चीकू द्वार गेट दो पर आप लोगों को देखने को मिलेगा उस तरफ। और इसी स्थल पर पर्यटक हेतु वाइल्ड वाइल्ड कैफे और मुख्य मार्ग पर दो कियोस्क स्थापित किए गए हैं। यहाँ आप देखिए हेतु स्वच्छ जल उपलब्ध कराने हेतु वाटर कूलर भी लगाया हुआ है, तो ये भी देखने को मिलता है आपको। और आप लोग देखेंगे कि एक गेट है ना, वहां रामू द्वार बोट क्लब की ओर और प्रवेश द्वार क्रमांक दो चीकू द्वार भदभदा की ओर खुलता है, ठीक है। और मुख्य मार्ग से पांच किलोमीटर में चिड़ियाघर के विभिन्न बाड़ों में वन्य प्राणियों को आप लोग देख सकते हैं।
और लगभग रेल मार्ग से देखें तो भोपाल भोपाल रेलवे स्टेशन से लगभग आठ दशमलव आठ किलोमीटर और हबीबगंज रेलवे स्टेशन से जैसे कमलापति रानी, कमला रानी कहते हैं ना रेलवे स्टेशन, उससे छः दशमलव पाँच किलोमीटर आपको दूर देखने को मिलेगा। ऑटो टैक्सी मिल जाती है और स्वयं के वाहन या ऑटो टैक्सी द्वारा वहाँ भी पहुंचा जा सकता है। राजा भोज वो विमानतल है ना, वहाँ से सत्रह किलोमीटर पड़ता है वन विहार आपको वहाँ से। और यहाँ इसकी वेबसाइट आप लोग देख रहे हैं। वन विहार मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल के शहर के मध्य बड़े तालाब के पास स्थित है और इसका राष्ट्रीय उद्यान के साथ साथ केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण से स्मॉल जू की मान्यता भी प्राप्त है। साथ ही यहाँ पर रिस्क्यू रेस्क्यू सेंटर भी स्थापित किया गया है। यहाँ लावारिस, कमजोर रोगी, घायल, बूढ़े अथवा वन में भटकते हुए वन प्राणियों, मदारियों से छुड़ाए गए भालुओं को भी रखा जाता है। यहाँ यहाँ आप लोगों को पक्षी भी देखने देखे जा सकते हैं। कहते हैं कि 211 प्रजातियों के पक्षियों को पक्षियों को चिन्हित किया गया है यहाँ। इसमें आप देखिए painted stork, boleneck stork, kingfisher, red crested pochard, Shikra, marsh harrier, tawny eagle, kestrel आदि। तो इस तरह से आप देखेंगे ये कहानी किसकी हो गई, वन विहार राष्ट्रीय उद्यान की। ये पिक्चर आप लोग देख लीजिए, जाकर आप लोग घूम सकते हैं। चलिए तो भोपाल के अगला जो टूरिस्ट प्लेस है, फेमस प्लेस है, उसके बारे में हम लोग अगली क्लास में बात करेंगे। किसी और प्लेस के बारे में आपकी जानने की दिलचस्पी है तो आप लोग नाम बता सकते हैं उसका।